तो सबसे पहले आप सभी को नमस्कार। आप सभी जो है स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने एग्जाम की बेहतरीन जो तैयारी है आप कर रहे होंगे, ये मैं उम्मीद करता हूं। आज का जो सेशन रहने वाला है ये उत्तराखंड ड्राइवर एग्जाम 2024 जो कि 7 जुलाई को होगा, उसका एक मॉडल टेस्ट पेपर जो कि नंबर 3 आज हम यहां पे सॉल्यूशन करने वाले हैं। नंबर 3 का मतलब है कि इससे पहले हमने 2 टेस्ट कंप्लीट कर लिए हैं। जी हां दोस्तों, आपने अगर वो नहीं देखे हैं तो उनको जरूर देखिएगा और बहुत ही शानदार पेपर यहां से आज हम सॉल्यूशन करने वाले हैं और जरूर आपके एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन छापेंगे और ये पेपर आपके लिए बहुत ही रामबाण साबित होने वाला है। दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, अगर आप उत्तराखंड ड्राइवर भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और बेहतरीन स्कोर प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारा Study8home Android application download कर सकते हैं और बहुत ही बेहतरीन ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट हो चुका है, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। बेहतरीन कंटेंट है। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए दिए गए नंबर पे आप कभी भी कॉल या व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के इस बेहतरीन सेशन की। दोस्तों कहते भी हैं कि रख हौसला वह मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समुद्र भी आएगा, यूं थक कर, यूं थक कर ना बैठो इस राही के मुसाफिर, जीत भी मिलेगी और जीत के मिलने का मजा भी आएगा। तो आपको डरना नहीं है, हताश नहीं होना है, निराश नहीं होना है, आपको बने रहना है 7 जुलाई तक। आपको अभी नींद निकालनी है, नींद पूरी नहीं लेनी है, जैसे तैसे जितनी ज्यादा हो सके पूरी कड़ी मेहनत के साथ में, पूरी तैयारी के साथ में जाइए। और ये जो आपका लगभग एक महीना बचा है, मैं आपसे वादा करता हूं, आपने अगर इस एक महीने हमारा कोर्स पढ़ लिया, बिल्कुल आपका जो रिजल्ट होगा वो कुछ अलग होगा, कुछ नया होगा, कुछ अच्छा होगा, आपका सपना साकार करने वाला होगा। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। प्रश्न नंबर 1 आपके सामने आ चुका है। बाएं से दाएं लेन बदलते समय, यानी कि आपको क्या करना है, लेफ्ट, लेफ्ट टू राइट यहां पे पूछा गया है, यानी आपको बाएं से दाएं लेन बदलनी है तो आपको क्या करना चाहिए। बायां संकेत चालू करके, भाई लेफ्ट से राइट में जा रहे हैं तो बायां संकेत क्यों करेंगे? बायां संकेत चालू करके अबाध गति से, फिर भी बायां संकेत गलत बात है। दायां संकेत चालू करके अबाध गति से दाहिनी ओर चलना चाहिए। अबाध गति का मतलब है किसी को बाधा न पहुंचाना। अबाध का मतलब है किसी दूसरे को, किसी दूसरे वाहन को, वाहन को बाधा न पहुंचाना, बाधा न पहुंचाना। समझ गए होंगे उम्मीद करता हूं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
और इसमें चौथा है दायां संकेत चालू करके पूरी तरह से बाएं तरफ मुड़ना, अचानक नहीं मुड़ना, पूरी तरह का मतलब है तुरंत मुड़ जाएंगे, गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न, एक वाहन के कंपोनेंट पार्ट एक ढांचे से जुड़े रहते हैं, ठीक है, उस संरचना को क्या कहा जाता है? Engine, chassis, body shell, seat. आप सभी को पता होगा गाड़ी जो होती है, इस गाड़ी के चार पहिए होते हैं और ये जो पहिए बॉडी होता है वो सब कुछ इस चेसिस के ऊपर टिका हुआ रहता है, यानी कि ये इसकी रीढ़ की हड्डी होती है, मेन ढांचा ये चेसिस होता है जिसमें दो लंबे लंबे एंगल होते हैं लोहे के, और इन एंगल्स को ऐसे बीच में क्रॉस एंगल से जोड़ा हुआ होता है और ये इसका चेसिस कहलाता है। ठीक है, तो option number B right answer हो जाएगा। आपातकालीन ब्रेक लगाने की स्थिति में क्या ध्यान में रखना चाहिए? जब भी आप इमरजेंसी ब्रेक लगाते हैं तो पहली बात, आप जब भी ऐसा करेंगे तो आप बिना काम नहीं करेंगे, कोई वैलिड रीजन होना चाहिए, जैसे ब्रेक फेल होना, एक्सीलेटर फेल होना, आउट ऑफ कंट्रोल होना, टायर फट जाना, अन्य कोई आपातकालीन स्थिति आ जाना, तभी आप इमरजेंसी ब्रेक लगाएंगे। इमरजेंसी ब्रेक लगाने का मतलब है आप अचानक गाड़ी में ब्रेक लगाते हैं तो क्या ध्यान रखना है। अचानक जब भी ब्रेक लगाएं तो ध्यान रखें कि आगे या पीछे या साइडों से कोई व्हीकल से आपका व्हीकल टकराए नहीं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। हम ब्रेक क्यों लगाएंगे? ताकि कोई दुर्घटना होने से बचे। तो फिर आपके अचानक ब्रेक लगाने से दुर्घटना नहीं होनी चाहिए। तो वाहन को सड़क के किनारे ले जाना, आपके सामने के वाहन से टकराने से, वाहन को झटके के कारण मोड़ने से रोकना, ड्राइविंग लेन में रहना। तो यहां पर मेन चीज है, जब आप ब्रेक लगाएंगे तो आपको किसी दूसरे वाहन से आपको टकराने से अपने व्हीकल को बचाना है। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। एक टायर दबाव नापने के यंत्र का उपयोग कर टायर दबाव की जांच के समय अगर टायर दबाव निर्दिष्ट दबाव की तुलना में अधिक पाया जाता है तो क्या करें? एयर का जो प्रेशर होगा, एयर प्रेशर की बात हो रही है, एयर प्रेशर अगर ज्यादा है तो आपको क्या करना है? तो आपको कम कर देना है भाई। कैसे? जो इसकी नीडल वाल्व है, वाल्व केप को दबाकर आप हवा निकालेंगे, जितनी ज्यादा हवा होगी। तो वाल्व कोर को दबाकर हवा भरेंगे, भरेंगे क्यों? पहले से ज्यादा है। वाल्व कोर को दबाकर हवा निकालेंगे, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। बस वाल्व केप खोल देंगे, खोल देने से खाली हो जाएगा, वाल्व केप वापस डाल देंगे, ये भी सही नहीं होगा। ऑप्शन बी, जितनी ज्यादा हवा होगी उतनी हम कम कर देंगे। अब प्रेशर देखो अगर कम होता है, एक कंडीशन होती है ज्यादा होता है, तो जो टायर होता है इसका कम होने पर, कम होने पर किनारे ज्यादा घिसते हैं, किनारे खराब हो जाएंगे। ज्यादा होगा तो मध्य, मध्य भाग जो है ज्यादा घिस जाएगा। इसलिए आपको हमेशा जो है उचित प्रेशर रखना चाहिए।
उचित प्रेशर ही क्या होगा, ठीक रहेगा, यह भी आपको ध्यान रखना है। यह प्रश्न भी कई बार आ चुका है अभी। प्रश्न पांच, ब्रेक लाइन ब्लीडिंग किस लिए किया जाता है? ब्रेक लाइन और ब्लीडिंग, जब भी ब्रेक की बात आ जाए और ब्लीड करने की बात आ जाए, ब्लीडिंग की बात आ जाए, तो सीधा सा मतलब समझ जाना, एयर लॉक निकालना है, एयर लॉक को बाहर निकालना है। क्योंकि जब हाइड्रोलिक ब्रेक में एयर लॉक आ जाएगा तो ब्रेक का ऑयल का प्रेशर नहीं बन पाएगा, ब्रेक काम नहीं करेंगे, तो एयर लॉक निकालना पड़ेगा, जिसमें जो है ब्रेकों में फंसी हुई हवा को निकाला जाता है और इसे एयर ब्लीडिंग कहा जाता है, और यह प्रक्रिया हाइड्रोलिक ब्रेक में की जाती है। तो ऑप्शन नंबर अतिरिक्त ब्रेक द्रव्य निकालने के लिए गलत हो जाएगा, फंसे हुए हवा को बाहर निकालने के लिए बिल्कुल option number B right answer हो जाएगा। ब्रेक द्रव्य की सही मात्रा सुनिश्चित करना, सही ब्रेक दबाव सुनिश्चित करना, तो ये तीनों गलत है। ऑप्शन बी हो जाएगा कि जो फंसी हुई हवा है उसको बाहर निकालना। अब ये कहां कहां से निकाल सकते हैं, आप सभी को पता होगा। एक तो सिलेंडर, मास्टर सिलेंडर, मैं बता देता हूं कहां कहां से निकाल सकते हैं। एक तो मास्टर सिलेंडर से निकाल सकते हैं, एक व्हील सिलेंडर के पास में, व्हील सिलेंडर के पास में आप सभी को पता होगा एयर ब्लीडर होता है, एयर ब्लीडर नट होता है जहां पे आठ नौ का पाना लगता है और वो उसको लूज करके आप एयर प्रेशर को निकाल सकते हैं। अगला प्रश्न, गोल आकृति, एरो आगे जा रहा, एक एरो इससे आगे निकलने का प्रयास करा, निकलने को काटा गया, मतलब कि आगे निकलना नहीं है, मतलब कि वन वे ओवरटेकिंग निषिद्ध, बाईं ओर मुड़ना निषिद्ध, यू टर्न निषिद्ध, तो ये ओवरटेकिंग निषिद्ध, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। जब एक वाहन को बिना रखवाले के छोड़ते हैं तब चाबी का क्या करना चाहिए? आप किसी बाजार में गए, वाहन को खड़ा कर दिया, अब आप वहां पे पास में तो रह नहीं सकते, तो आपको क्या करना चाहिए? तो चाबी को पहली बात तो बाहर निकाल देनी चाहिए। दस्ताना बॉक्स में रखा जा सकता है, वाहन में छोड़ना चाहिए, इग्निशन से हटाना चाहिए और वाहन को खुला रखा जा सकता है। इग्निशन से हटाना चाहिए, वाहन को बंद करना चाहिए, यानी कि चाबी हटानी है और वाहन को बंद करने का मतलब है लॉक करके जाना चाहिए, हैंड ब्रेक अप्लाई करके जाने चाहिए, ठीक है। तो ये बातें आपको थोड़ा सा ध्यान में रखनी है ताकि गाड़ी अचानक अपने आप न आगे पीछे जाए और न अचानक स्टार्ट होकर किसी को दुविधा पहुंचाए। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। एक खड़ी हुई कार को पार करते समय सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि एक कोई खड़ी हुई कार है, इसका मतलब क्या है, या तो वो खराब हो चुकी है या फिर उसमें से कोई यात्री बैठ रहे हैं या उतर रहे हैं, मतलब कि डोर के अचानक खुलने या बंद होने की पूरी संभावना है।
तो आप क्या कर सकते हैं? कार के दरवाजे अचानक से खुल सकते हैं, एक अन्य कार उससे टकरा सकती है, कार चलना शुरू कर सकता है, कार उल्टा चलना शुरू कर सकता है। तो खड़ी हुई कार की सबसे ज्यादा जो संभावना रहती है वो ये है कि उसमें से अचानक से डोर ओपन हो सकती है, जिसकी वजह से हमें एक्सीडेंट का सामना करना पड़ सकता है। तो हमें खड़ी हुई कार से दूरी से या सावधानी से आगे निकलना चाहिए। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। मोटर वाहन अधिनियम 1988 के अनुसार आरक्षित पंजीकरण संख्या का कितने दिनों में दावा किया जाना चाहिए? आरक्षित का मतलब है रिजर्व है, मैं कह सकता हूं रिजर्व है या जो कि वीआईपी नंबर होते हैं। वीआईपी नंबर जब आप लेते हैं तो उनके लिए आपको पहले आवेदन करना होता है, उसका एक्स्ट्रा चार्ज भी आपको पे करना होता है। जैसे कि मैं बात करता हूं नंबर होते हैं ना एक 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 पांच छह सात आठ जीरो सात सौ छियासी, है ना। तो इस टाइप की जो नंबर होते हैं एक दो तीन चार, इस टाइप के आरक्षित जो पंजीकरण संख्या होती है उनका दावा आप कर सकते हैं तीस दिनों के भीतर भीतर, तीस दिन का टाइम इसमें होता है। ठीक है, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। जो फीस होती है, जो फीस ज्यादा देगा उसका मतलब उसमें क्या है, एक प्रकार की नीलामी होगी और बोली लगाई जाएगी, जो पैसा ज्यादा देगा उसको जो है मिल जाएगा। प्रश्न संख्या दस, शीतलक यानी कि कूलेंट स्तर की जांच कब आप कर सकते हैं? आप सभी को पता होगा, कोई भी जो कार होती है, कार को स्टार्ट करने से पहले, स्टार्ट करने से, से पहले आपको कूलेंट का लेवल चेक कर लेना चाहिए। ठीक है, इंजन शुरू करने के बाद गलत हो जाएगा। जब वाहन एक समतल भूमि पर हो, ये समतल भूमि पे इंजन ऑयल चेक किया जाता है भाई, इंजन ऑयल, रेडिएटर का कूलेंट का कोई ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता समतल पे। जब वाहन एक सीधी ढाल भूमि पर तल हो, गलत है, गलत है। इंजन शुरू करने से पहले जब वह ठंडा होता है तब आपको कूलेंट का लेवल चेक करना चाहिए। आप सभी को बता देता हूं, कूलेंट होता है, कूलेंट एक प्रकार का लिक्विड है जिसमें पानी भी मिलाया जाता है। इसमें पानी और जो कूलेंट का रेशियो होता है, आपको बता दूं एक और चार तक का मैक्सिमम आप रख सकते हैं। और इसके अलावा मोस्टली आपको मैं रिकमेंड करता हूं दो लीटर आपका अगर कूलेंट होता है तो तीन लीटर आपका पानी होना चाहिए, तब ये अच्छा काम करता है। ठंडे इलाके की बात करता हूं तो यहां पर ढाई ढाई लीटर आप दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट। लेकिन एक रेशियो होता है कि आपको कूलेंट को बीस से पचास परसेंट के बीच में यूज करना है और जो पानी होगा वो 50 से 80 परसेंट तक पानी आप यूज कर सकते हैं, ठीक है, ये होता है। यानी कि आप जब गाड़ी का रेडिएटर होगा, कूलेंट है, उसमें कम से कम 20 परसेंट कूलेंट होना ही चाहिए, बाकी का पानी हो सकता है। और मैक्सिमम 50 परसेंट से ज्यादा कूलेंट की मात्रा नहीं हो सकती, क्योंकि अगर आपने 50 परसेंट से ज्यादा कूलेंट की मात्रा अगर रेडिएटर में डाल दी तो फिर वो एक लिक्विड की तरह लगातार जो है कूलिंग सिस्टम में सर्कुलेट नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि जितना सर्कुलेट पानी होगा उतना सर्कुलेट फिर वो कूलेंट नहीं हो पाएगा, क्योंकि कूलेंट में जो है ऐसे जो एडिटिव्स मिलाए जाते हैं जिनका सर्कुलेशन रेट कम होता है, तो पानी भी होना जरूरी होता है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मैं जो चीजें बता रहा हूं आपको समझ में आ रही है नहीं आ रही है, कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। और हमारा जो पढ़ाने का तरीका है वो आपको पसंद आता है या नहीं आता है, इसके बारे में भी एक महत्वपूर्ण राय आप कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। प्रश्न संख्या ग्यारह आपके सामने आ चुका है। निम्नलिखित संकेतों में से कौन सा आगे अस्पताल है, यह इंगित करता है। आगे अस्पताल, अस्पताल के बारे में मैं आपको बता देता हूं। अस्पताल जहां पर भी होगी तो वहां पे क्या होगा, चौकोर आकृति में एक तो प्लस का निशान होगा, साथ में एक चारपाई होगी, चारपाई होगी। तो ये दोनों चीजें होना जरूरी है। तो एक बिस्तर के साथ एक रेड क्रॉस, बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन एक ही ठीक है। केवल बिस्तर होगा तो विश्राम स्थल हो जाएगा, विश्राम स्थल, रेस्टिंग प्लेस। एक रेड क्रॉस होगा तो ये फर्स्ट एड बॉक्स का हो जाएगा, ठीक है। एक रेड क्रॉस और नर्स होगी तो ये भी फर्स्ट एड का ही होगा, है ना। तो यहां पर ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि अगर बिस्तर भी है, रेड क्रॉस भी है, तो फिर ये क्या हो जाएगा, अस्पताल बन जाएगा, ठीक है। यानी कि एक बिस्तर और रेड क्रॉस दोनों का मिश्रण अस्पताल बनता है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना, ये दोनों चीजें हैं वो अस्पताल बनाती है। तो ये दोनों चीजें ए ऑप्शन में शामिल है। दो पहिए दिख रहे हैं, दोनों पहियों को एक से जोड़ा गया है, बीच में इस एक्सल पर भार है वो भी चार टन, तो हम कह सकते हैं ये एक्सल का वजन है, एक्सल वजन सीमा। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। मैं बता देना चाहता हूं, कोई भी जब आए तो ऊंचाई हमेशा ऊपर से और नीचे से एरो आएंगे। वजन सीमा जो होगी वो डायरेक्टली आपको पांच टन दिखेगा। चौड़ाई सीमा एरो जो होंगे वो अंदर की ओर आ रहे होंगे, ये हो जाएगा विड्थ, ये हो जाएगा हाइट, और एक होता है बाहर की ओर एरो, ये हो जाएगा लेंथ, ठीक है। तो इस टाइप से एरो के डायरेक्शन से हम विड्थ, हाइट और लेंथ को डिनोट कर सकते हैं। अगले प्रश्न पे हम चलते हैं। प्रश्न संख्या तेरह, एक मोटर गाड़ी के इंजन में ईंधन कैसे जलाया जाता है? गाड़ी जो होती है उसमें पेट्रोल हो, डीजल हो, सीएनजी हो, उसमें इनको जलाया कैसे जाता है?
इसे डीजल इंजन में एक स्पार्क प्लग, डीजल इंजन में कभी भी स्पार्क प्लग नहीं होता, आप सभी को पता है स्पार्क प्लग एसआई यानी कि पेट्रोल इंजन में होता है, सभी को पता होगा, तो गलत हो जाएगा। इसे इंजन में गर्म गैस फूंक कर मार कर, गैस कौन फूंकेगा भी गलत हो जाएगा। इसे एक जलती हुई माचिस, यार माचिस से कौन जलाता है? इसे पेट्रोल इंजन में एक स्पार्क प्लग का उपयोग करके, बिल्कुल ठीक बात है। डीजल इंजन में एक गर्म कक्ष में ईंधन भरकर, गर्म कक्ष का मतलब है सिलेंडर होगा, इसमें जो है हवा आएगी, क्या आएगी? एयर आएगी। इस एयर का क्या होगा? कंप्रेशन होगा, संपीड़न जिसे हम कहते हैं। कंप्रेशन से क्या हो जाएगी? हवा, हवा जो है इसका दाब हुए ताप बढ़ जाए, दाब हुए ताप जो है हाई हो जाएगा, हाई हो जाएगा किसके कारण? इस कंप्रेशन के कारण। तो ये इस हवा के ऊपर फिर हम डीजल जलाएंगे, सॉरी डीजल का स्प्रे करेंगे इंजेक्टर के माध्यम से, तो डीजल इस गर्म हवा पर स्प्रे करने से जल जाएगा। इसके विपरीत पेट्रोल इंजन में हम स्पार्क प्लग चिंगारी छोड़ने के लिए काम में लेते हैं। तो option number D right answer हो जाएगा। समझ में आया होगा, उम्मीद करता हूं। चित्र में चालक द्वारा कौन सा संकेत दिखाया गया है? सात बाहर है, एक बार ऊपर एक बार नीचे, हथेली का मुंह भी डाउन है, पाम डाउन, डाउन पाम, ठीक है। तो यहां पर आपको ध्यान देना है, जब डाउन हो तो इसका मतलब है स्लो करने का इरादा है, धीरे करने का, रफ्तार कम करने का इरादा, ठीक है। बाईं ओर मुड़ना, बाईं ओर मुड़ने के लिए एंटी क्लॉकवाइज हाथ को घुमाया जाता है, दाईं ओर मुड़ने के लिए हाथ को सीधा, और यह फ्रंट में होती है, हथेली का मुंह फ्रंट में होता है। रोकने का इरादा समकोण पर ऐसे मतलब कि हाथ को किया जाता है, इसमें भी हथेली फ्रंट की ओर रहती है, ठीक है। ये चीजें आपको याद रखनी है। तो ऑप्शन एक हो जाएगा। अनेक गंतव्यों के लिए दूरी दिखाने वाला एक बोर्ड किस प्रकार का साइनेज है? अनेक गंतव्यों तक दूरी दिखाता है, एक चौकोर आकृति है। यहां मैंने लिख दिया दिल्ली, दिल्ली 100 किलोमीटर, मैंने लिख दिया जयपुर, जयपुर 120 किलोमीटर। तो ये जो बोर्ड है वो कैसा है? नियंत्रक, सूचना युक्त, चेतावनी, अतिरिक्त। तो ये एक प्रकार का इंफॉर्मेटिव साइन है। क्या है? इंफॉर्मेशन देने वाला, इंफॉर्मेटिव, समझ गए ना? तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। और ये हमेशा जो है ब्लू बैकग्राउंड में होता है। अगला प्रश्न, टायर में दरारें किसके कारण आती है? जब टायर पुराना हो जाएगा, रबड़ खराब हो जाएगा, रबड़ खराब, तो टायर के रबड़ में दरारें आ जाएगी। एक कॉमन क्वेश्चन होता है, टायर का रंग काला क्यों होता है? टायर का रंग काला ही क्यों? काला ही क्यों? आप सभी को पता होगा बच्चों की जो गाड़ियां होती है, बच्चों की गाड़ियों के टायर अलग होते हैं, ठीक है, उनके टायर बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और आसानी से घिस जाते हैं। अगर उतने सॉफ्ट और जल्दी घिसने वाले टायर अगर गाड़ियों में उपयोग किया जाए तो फिर आपको पता है रोजाना टायर बदलता रहो और गाड़ी मतलब कि टारगेट प्लेस पे जा ही नहीं पाएगी। इसीलिए रबड़ हमेशा रंग का होता है, चाहे वो व्हाइट का हो चाहे किसी भी रंग का हो। इस रबड़ को ठोस बनाने के लिए इसमें कार्बन मिलाया जाता है। कार्बन आपको पता है काला होता है और उसके कारण टायर का जो रबड़ होता है वो भी काला हो जाता है। और कार्बन को मिलाने का मेन कारण टायर के रबड़ को बहुत ही ज्यादा ठोस बनाना होता है, जिसके कारण फ्रिक्शन भी हो। और फिर आप कहेंगे मजबूत ही बनाना था तो फिर लोहे के क्यों नहीं बनाते? आप सभी को पता होगा जब सड़क पर चलते हैं तो हमें फ्रिक्शन चाहिए होता है, मतलब दो सतहों के बीच रगड़ चाहिए होती है। फ्रिक्शन नहीं होगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, रवाना नहीं हो पाएगी। आप इसका वो एग्जांपल देखते हैं जिससे रोलर होता है कितना स्लो चलता है, लोहे के टायर होते हैं, वो तुरंत पिकअप नहीं बना पाता। उसकी बजाय अगर रबड़ के टायर होते हैं तो वो जल्दी पिकअप बना लेते हैं। तो आपको ध्यान देना है, टायर काले होते हैं कार्बन के कारण। कार्बन को मिलाया जाता है टायर के रबड़ को मजबूत बनाने के लिए, ताकि वो लंबे समय तक टिकाऊ चल सके। ठीक है, तो यहां पर हो जाएगा रबड़ का पुराना होना, गड्ढे पर ड्राइविंग, दोषपूर्ण पहिया संतुलन, धूल भरी सड़क पर ड्राइविंग। तो दरार आने का मेन कारण होता है रबड़ पुराना होना। बाकी भी कारण हो सकते हैं लेकिन मेन कारण यह होता है। प्रश्न संख्या सत्रह, इंजन तेल का परिवर्तन निम्न स्थितियों में से किस पर आधारित होना चाहिए? आप इंजन ऑयल को चेंज करते हैं तो किस आधार पर आपको करना चाहिए? पहली बात तो है हम इंजन ऑयल को लगभग दस हजार किमी पर कर लेते हैं। दूसरी बात, जब लगभग एक साल वन ईयर गाड़ी को हो जाते हैं, इनमें से जो भी पहले हो तो आपको गाड़ी की सर्विस करवा लेनी चाहिए। इंजन ऑयल के रूप में आप सभी को पता होगा हम गाड़ी में पंद्रह डब्ल्यू चालीस या बीस डब्ल्यू चालीस या तीस डब्ल्यू चालीस, इनमें से कोई एक कोई एक इंजन ऑयल इस्तेमाल करते हैं। छोटी गाड़ियों में लगभग पांच लीटर से लेकर सात लीटर तक ऑयल है वो आता है। ठीक है, तो इंजन का कार्य अवधि, यात्रा किया हुआ किलोमीटर या शीतलक का टेम्परेचर, यानी कि कूलेंट का टेम्परेचर अगर लगातार हाई हो रहा है तो इसका मतलब है आपको गाड़ी को सर्विस करवा लेनी चाहिए। तो ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर यहां पे हो जाएगा। केवल यात्रा किलोमीटर, अब किलोमीटर चल गई, केवल यात्रा नहीं हो सकती, केवल कार्य अवधि नहीं हो सकती, केवल शीतलक तापमान नहीं हो सकता, ये तीनों को ही देखा जाना चाहिए। और अगर लगता है कि ठीक है तो आपको सर्विस करवा के इंजन ऑयल को बदलवा लेना चाहिए।
फ्लैट टायर बदलने के लिए कौन सा टूल सेट वाहन में उपस्थित होना आवश्यक है? फ्लैट टायर का मतलब है आपका गाड़ी, गाड़ी का जो टायर है पंचर हो गया है। पंचर टायर को बदलने के लिए आपके पास में क्या होना चाहिए? तो सभी को पता है duct tape, socket, screw driver, siphon pump, toe strap. तो सॉकेट और स्क्रू ड्राइवर आपके पास में होने जरूरी है ताकि जो आपका टायर है उसमें सॉकेट रीच पाने से हम गाड़ी के टायर को खोल सकें और टायर को बदल सकें। तो option number B right answer यहां पे हो जाएगा। फ्लैट टायर का मतलब गाड़ी के टायर में से हवा निकल चुकी है, टायर पूरा रोड के चिपक चुका है, अब आपको इसको बदलना है। तो इसे बदलने के लिए टायर को खोलना पड़ेगा, खोलने के लिए हमें सॉकेट और स्क्रू ड्राइवर की आवश्यकता पड़ती है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा कागजात से संबंधित एक यातायात का अपराध है? कागज से संबंधित सीट बेल्ट, ये तो सेफ्टी फीचर है। नाबालिग द्वारा ड्राइविंग, ये एक प्रकार का कागज हो सकता है, लेकिन ये नाबालिग व्यक्ति है तो एक अपराध अलग टाइप का है। एक उचित लेन में ड्राइविंग न करना, बीमा के बिना ड्राइविंग, बीमा के बिना अगर ड्राइविंग करते हैं तो बिल्कुल ये कागज से संबंधित है, आप अपराधी हैं, आपने इंश्योरेंस गाड़ी का नहीं करवाया है, तो ये डॉक्यूमेंट्स रिगार्डिंग एक ऑफेंस हो जाएगा। और आप सभी को पता होगा मोटर व्हीकल जो एक्ट है इसका 1988 का जो सेक्शन है 196, इसके तहत 2000 का जुर्माना या 3 मंथ की इंप्रिजनमेंट यानी कि जेल, मोटे मोटे मच्छर याद रखना, आपको खा सकते हैं अगर आपने बिना बीमा की गाड़ी चलाई तो। दूसरी बात, मोटर व्हीकल एक्ट के तहत धारा 146 जो है वो थर्ड पार्टी बीमा के बारे में बताती है कि आपकी गाड़ी का कम से कम नहीं तो थर्ड पार्टी तो होना ही चाहिए इंश्योरेंस, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। प्रश्न संख्या 20, जेब्रा चिन्हांकन पर एक वाहन को क्या करना चाहिए? आप सभी को पता होगा, एक सड़क जो होती है इसके ऊपर यहाँ बीच में ऐसे पट्टियां सी बनी होती है जो कि व्हाइट कलर में होती है, और ये जो व्हाइट कलर की पट्टियां होती है इनके पहले एक स्टॉप लाइन भी होती है, स्टॉप लाइन, स्टॉप लाइन। तो ये किसके लिए होती है? ये पैदल व्यक्तियों के सड़क को पार करने के लिए होती है। तो यहां पर आपको कभी भी गाड़ी को उनके ऊपर लाके पार करना, रोकना नहीं करना चाहिए। तो यहां पर हो जाएगा चिन्हांकन को सामान्य गति से पार करना, चिन्हांकन पर रोकना चाहिए, चिन्हांकन को पार करते समय रफ्तार कम करनी चाहिए, चिन्हांकन से पहले रोकना चाहिए। अगर चिन्हांकन पर कोई पैदल यात्री सड़क को पार कर रहा है तो आपको इस चिन्हांकन से पहले गाड़ी को रोक लेनी चाहिए। Option number D right answer इसका हो जाएगा। टर्बोचार्जर जो शक्ति उत्पादन को बढ़ाने में मदद करता है वह किसका एक हिस्सा होता है? चेसिस का, इंजन का, संचरण तंत्र का, निकास तंत्र का। तो आप सभी को विदित होगा कि टर्बोचार्जर जो होता है, मैं आपको बता देता हूं, यहां होता है एयर फिल्टर।
ये होता है एयर फिल्टर। इसका पाइप गया टर्बो में, टर्बो में, टर्बो का पाइप गया इंजन में, और इंजन के अंदर जाके ईंधन, ईंधन जला, ईंधन जला, और यहां से फिर निकलेगा धुआं। तो ये धुएं वाला पाइप फिर से टर्बोचार्जर, ये एक टरबाइन यहां पे है, एक टरबाइन यहां पे है, इन दोनों को आपस में जोड़ा हुआ है। ये धुआं निकल के साइलेंसर के माध्यम से बाहर निकल जाएगा, साइलेंसर। अब आपसे कोई पूछे कि टर्बोचार्जर का काम क्या है, तो एयर फिल्टर से हवा को खींच के इंजन को भेजना। ये चलता किसके माध्यम से है? धुएं से चलता है। धुआं क्या करेगा, इस टरबाइन के ऊपर धुआं आएगा तो तेज हवा आएगी, इस हवा से ये घूम जाएगा, हवा से ये पहला पंखा घूमेगा तो फिर ये दूसरा पंखा इससे जुड़ा हुआ है तो ये दूसरा भी घूम जाएगा, तो फिर ये दूसरा पंखा एयर फिल्टर से शुद्ध हवा को खींचकर इंजन को भेजेगा। तो पूछे कि टर्बोचार्जर जो शक्ति को बढ़ाने का काम करता है तो वो किसका भाग है? वो इंजन का भाग है, न कि निकास तंत्र का। क्योंकि इसका मेन पर्पज क्या है, इसका मेन काम क्या है? इंजन को हवा देना, मतलब कि ये इंजन का भाग है। तो ऑप्शन नंबर यहां पे बी राइट आंसर हो जाएगा। एम्बुलेंस वाहनों के किस वर्ग से संबंधित है? आप सभी को पता होगा, ये पूछ रहे हैं व्हीकल कैटेगरी के बारे में, व्हीकल श्रेणी जिसे हम कहते हैं, श्रेणियां कैटेगरी, जो कि एल, एम और एन तीन प्रकार की होती है। इसमें दो और तीन पहिए वाले व्हीकल होते हैं। इसमें यात्री वाहन होते हैं, यात्री, यात्री वाहन जो कि कम से कम चार पहिए होते हैं, कम से कम चार पहिए। और इसमें माल वाहन होते हैं, माल वाहन एन कैटेगरी में। अब खुद बता दीजिए, एम्बुलेंस जो होती है वो चार व्हील इसके पास होते हैं, और इसमें यात्री होता है या सामान, तो यात्री या मरीज होता है, तो हम इसको एम कैटेगरी के अंदर ले लेंगे। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपको मैं जो समझाना चाह रहा हूं आपको समझ में आया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही ड्राइविंग अभ्यास का प्रतिनिधित्व करता है? सही ड्राइविंग अभ्यास का प्रतिनिधित्व। जब आप एक चौराहे पर या सड़क के कोने के समीप आने वाले हैं तब उसी गति को बनाए रखें, गलत बात है। कोना या किनारे पर या आप किसी मोड़ में चौराहे पर जाएंगे तो स्पीड को कम करनी चाहिए। जब एक अन्य कार आपके आगे निकलने वाली है यानी ओवरटेक कर रही है तो कोशिश करता है, निकलने की कोशिश करता है, तब उसी गति को बनाए रखें या कम करें, आपको गति बढ़ानी नहीं चाहिए। बात तो ठीक है। जब एक अन्य कार आपके आगे निकलने की कोशिश करता है तब गति बढ़ाएं, गति बढ़ाना नहीं चाहिए, अभी गलत हो जाएगा।
जब आप एक चौराहे या सड़क के कोने के समीप आने वाले हैं तब गति बढ़ाएं, ये भी गलत हो जाएगा, गति नहीं बढ़ा सकते आप। तो option number B right answer हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। यहां यातायात पुलिस वाले द्वारा कौन सा संकेत दिखाया गया है? इसने राइट हैंड को तो ऊपर कर रखा है, ठीक है, और लेफ्ट हैंड से इस प्रकार से जो है इसको बैंड कर रखा है, ठीक है। तो ये है एक पुलिस ट्रैफिक जो वाले हैं जो डायरेक्शन दे रहे हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। बाईं ओर से आ रहे वाहनों को शुरू करना, सामने से आ रहे वाहनों को शुरू करना, दाईं ओर से आ रहे वाहनों को शुरू करना, पीछे से आ रहे वाहनों को शुरू करना। पीछे वालों के लिए तो लेफ्ट हैंड को, ये लेफ्ट है ना और ये राइट है, राइट हैंड ऊपर है, इसका मतलब सामने से आने वाले वाहनों को शुरू नहीं बंद कर रहा है, तो गलत हो जाएगा। बाईं ओर से ये भी गलत हो, सॉरी हाँ बाईं ओर से आने वाले वाहनों को शुरू करना, क्योंकि ये लेफ्ट हैंड है ना, ये ऐसे करके इसे जा रहा है ना, तो लेफ्ट साइड से जो व्हीकल है उनको शुरू कर रहा है और सामने को बंद कर रहा है, ठीक है, तो ये भी गलत है, ये भी गलत। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा कि भी जो लेफ्ट साइड से व्हीकल आ रहे हैं उनको वो शुरू कर रहा है। अगला प्रश्न, उत्प्रेरकी परिवर्तक, यानी कि ये बात कर रहा है catalytic converter, catalytic converter, converter आप सभी को पता होगा भारत में भारत स्टेट चल रहा है जिसकी शुरुआत 2001 सॉरी 2000 में की गई। वर्तमान में बीएस बीएस सिक्स चल रहा है। बात करता हूं बीएस थर्ड में, बीएस थर्ड में 2005 में कैटेलिक कन्वर्टर, कैटेलिक कन्वर्टर अनिवार्य कर दिया गया, कैटेलिक कन्वर्टर अनिवार्य कर दिया गया था, यह भी आपको याद रखना है। इसके अलावा बताऊं मैं, ये जो कैटेलिक कन्वर्टर होता है ये पॉल्यूशन कम करने का काम करता है। प्रदूषण क्या करता है? प्रदूषण कम करता है, कम करता है, ठीक है। तो अब ये है कि ये किसका भाग होता है, तो निकास तंत्र, इंजन संचरण तंत्र और ब्रेकिंग तंत्र। तो ये निकास तंत्र यानी कि साइलेंसर का पार्ट होता है, साइलेंसर का। समझ में आ गया ना? चलो कोई बात नहीं, अगले प्रश्न पे चलते हैं। रुड़की में स्थित कलियर शरीफ में किस पीर की मजार है? तो और रुड़की आप सभी को बताया उत्तराखंड में ही है। तो रुड़की में यहां पर तेरहवीं तेरहवीं शताब्दी के तेरहवीं शताब्दी के सूफी संत, तेरहवीं शताब्दी के सूफी संत जो कि चिश्ती संप्रदाय से संबंधित थे, चिश्ती संप्रदाय, इनके एक गुरु थे, उनका नाम था अली अहमद साबीर। पूरा नाम बात करते हैं तो हजरत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद सबीर भी इनको कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, किस नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। यमुना, गंगा, सरयू, काली। तो गंगा नदी को भारत की राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है। और ये राष्ट्रीय नदी घोषित कब किया गया था? 2008 में। आप सभी को पता होगा कि ये भारत की सबसे लंबी नदी है, सबसे लंबी नदी है। इस नदी की लंबाई की बात करते हैं तो 2510 किलोमीटर इसकी नदी है। और ये जो नदी है वो भागीरथी, भागीरथी व अलकलन, अलकनंदा जो नदियां हैं इनके संगम से बनती है। और आप सभी को पता होगा इनका संगम है देवप्रयाग में। इसके बाद ये गंगा नदी बन जाती है। इसका जो उद्गम स्थल है आप सभी को पता होगा गंगोत्री से उद्गम इसका होता है, जो कि हिमालय पर्वत के गोमुख से निकलती है। तो ये चीजें आपको थोड़ा सा ध्यान है वो यहां पे रखना है। उत्तराखंड स्थित भारत तिब्बत की सीमा पर बसा अंतिम भारतीय गांव का नाम क्या है? बहुत ही गजब का क्वेश्चन है। उस गांव का नाम है माणा। क्या नाम है? माणा, जो कि बद्रीनाथ से, बद्रीनाथ, बद्रीनाथ से लगभग तीन किलोमीटर दूरी पर नेपाल के जो है बॉर्डर पर स्थित है। ठीक है, सॉरी तिब्बत, भारत तिब्बत बॉर्डर पर। तो इस गांव का नाम क्या है? माणा नाम है, माणा गांव। इसी गांव को भारत की शुरुआत या भारत का पहला गांव या भारत का अंतिम गांव दोनों कहा जाता है। अंतिम व पहला दोनों ही यही गांव है। ठीक है, अगला प्रश्न, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान की स्थापना कब की गई? बहुत ही गजब का प्रश्न है। इसकी जो स्थापना है नेहरू जी की जयंती पर। आप सभी को पता है नेहरू जी का जो जन्म है चौदह नवंबर को हुआ था और उन्नीस सौ पैंसठ को नेहरू पर्वतारोहण संस्थान का जो है इसकी स्थापना की गई। इसकी स्थापना उत्तरकाशी में की गई। स्थापना कहां की गई थी? उत्तरकाशी में। और इसको एन आई एम के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि Nehru Institute of Mountain, Nehru Institute of Mountain. इसके अलावा इसका एक मोटो है, इसका मेन उद्देश्य है इसको स्थापना करने का, वो है सफलता साहस में निहित है, यानी सफलता साहस में साहस में निहित है, ये इसका मेन मोटो है। ठीक है, तो ये बातें आपको ध्यान रखना है। Option number B right answer हो जाएगा। नीलकंठ महादेव का प्रसिद्ध मंदिर किस जनपद में स्थित है? तो नीलकंठ महादेव का जो मंदिर है वो पौड़ी में स्थित है और जो पौड़ी है वो गढ़वाल में आती है, आप सभी को पता होगा। और नीलकंठ नीले है कंठ, भगवान शिव को समर्पित ये मंदिर है। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तराखंड राज्य का प्रतीक चिन्ह नहीं है? कस्तूरी मृग, ये भी प्रतीक चिन्ह है, राज्य का प्रतीक है। चिंकारा, ब्रह्म कमल, बुरांस। चिंकारा नहीं है भाई, चिंकारा गलत हो जाएगा। ब्रह्म कमल की बात करता हूं तो ये राज्य का पुष्प है। ठीक है, और बुरांस क्या है कोई अगर जानता तो कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा, क्योंकि ये है राज्य वृक्ष। ठीक है, राज्य फल की बात करता हूं तो फल भी याद रखना है, काफल। ठीक है, और पक्षी की बात करते हैं तो मोनाल। तो ये जो प्रतीक है ना, इन सभी को आपको याद रखना है। ठीक है, खेल कौन सा है? फुटबॉल। तो ये सभी याद रखो आप, है सिंपल लेकिन क्वेश्चन फंस सकता है, आपको याद रहने चाहिए। तो यहां पर option number B right answer हो जाएगा भाई। अगला प्रश्न, ओम पर्वत निम्नलिखित में से किस मार्ग पर स्थित है? तो ओम पर्वत जो है वो कैलाश पर्वत का पार्ट है। ओम पर्वत क्या है? कैलाश पर्वत का पार्ट है, कैलाश पर्वत। और ये पड़ता कहां है? ये मालपा सर, मालपा मानसरोवर जो मार्ग है यहां पर पड़ता है। और ये ठीक नेपाल की नेपाल सीमा पर है, नेपाल सीमा पर काटा गया पर्वत है। ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। Jim Corbett national park museum कहां स्थित है? आप सभी को पता होगा, Hailey national park, Hailey national park इस, इसी का नाम है, हेली नेशनल पार्क। इसकी स्थापना सन 1936 में होती है और ये भारत का राष्ट्रीय उद्यान भी है और पहला टाइगर रिजर्व भी है, पहला टाइगर रिजर्व। इसके ठीक 3-4 किलोमीटर दूरी पर ही स्थित आप सभी को पता होगा काला डूंगी नामक स्थान पर जो है Jim Corbett national park museum की जो स्थापना है वो की गई थी। ठीक है, तो काला डूंगी जो कि छोटी हल्द्वानी में भी स्थित है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 34, निम्न में से उत्तराखंड के किस जनपद में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य स्थित है? अल्मोड़ा, देहरादून, नैनीताल, चमोली। तो राइट आंसर होगा चमोली, यानी कि चमोली में राष्ट्रीय उद्यान की बात करें या वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करें तो वो सर्वाधिक है। बात करता हूं जैसे कि फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान है, नंदा देवी नेशनल पार्क है, केदारनाथ वन्यजीव अभ्यारण्य है जो कि रुद्रप्रयाग व चमोली दोनों में है, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान है, डांफा वन्यजीव अभ्यारण्य है। इस टाइप से चमोली में सबसे ज्यादा राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य स्थित है। अगला प्रश्न, उत्तराखंड के किस मेले में दो गुटों के बीच पत्थर फेंकने का रिवाज है? देवी धुरा मेला, गेंद मेला, जोलजीवी मेला और गोचर मेला। राइट आंसर हो जाएगा देवी धुरा मेला। आप सभी को पता होगा देवी धुरा मेला है, यहां पर वराह देवी मंदिर जो है स्थित है, वराह देवी का मंदिर है, वराह देवी का मंदिर स्थित है। और यहां पर जो है रक्षाबंधन के दिन, रक्षाबंधन या मैं कहूं श्रावण पूर्णिमा, श्रावणी पूर्णिमा के दिन पत्थर की होली खेली जाती है और इसमें पत्थर आपस में फेंके जाते हैं और मजे लिए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। आदि गुरु शंकराचार्य की समाधि कहां पर स्थित है? एक तो नाम आता है समाधि का, समाधि कहां है? एक आता है कि इनका ज्ञान प्राप्त इनको कहां पे हुआ था, तो जो समाधि स्थल है वो केदारनाथ है, केदारनाथ। ज्ञान प्राप्ति जो हुई थी वो बद्रीनाथ में हुई थी। शंकराचार्य एक प्रकार के हमारे भारतीय दार्शनिक है। क्या है? भारतीय दार्शनिक है और दार्शनिक के बहुत अच्छे विद्वान ये थे। और ये किस आ, आ, मतलब कि काल के व्यक्ति हैं, तो मैं आपको बता दूं ये आठवीं आठवीं शताब्दी, अभी इक्कीसवीं शताब्दी चल रही है, आठवीं शताब्दी के ये व्यक्ति थे और महान संत थे और शिव के उपासक थे, शिव के उपासक। ठीक है, तो ये बातें भी आपको याद रखनी है। ऑप्शन नंबर यहां पे बी राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 37, उत्तराखंड में निर्मित हैंडलूम व हस्तशिल्प उत्पादों का विपणन अब किस नाम से किया जाएगा? आप सभी को विदित होगा, हैंडलूम या हस्तशिल्प उत्पाद का नाम से पता चल रहा है कहीं ना कहीं प्राकृतिक वस्तुओं का उपयोग करते हुए हाथ से, हाथ के प्रयोग से कोई वस्तुएं बनाना या निर्मित करना, और ऐसी वस्तुओं को अब ऑनलाइन भी बेचा जाएगा, विदेशों में भेजा जाएगा, जैसे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, स्नैपडील। तो इसमें ऑलमोस्ट 100 प्रोडक्ट शामिल किए गए, जिनमें से 64 प्रोडक्ट को इंस्टेंट इंस्टेंट ऑनलाइन कर दिया गया, जहां पर भारत के इन जो है प्रोडक्ट को विश्व भर के लोग ऑनलाइन भी मंगवा सकेंगे या परचेज कर सकेंगे। तो इनका एक नाम दिया गया था जो है हिमाद्री। हिमाद्री एक प्रकार का ब्रांड नाम है। हिमाद्री नाम से ही पता चल जाएगा उत्तराखंड के कि भी लोकल जो वस्तुएं हैं वो यहां पर बनेगी। तो हिमाद्री ब्रांड इसको नाम दिया गया था। यह लगभग 2015-16 के आसपास की बात है। उत्तराखंड के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री, एक तो होता है मनोनीत, एक होता है निर्वाचित। तो निर्वाचित मुख्यमंत्री की बात करते हैं तो निर्वाचित मुख्यमंत्री नित्यानंद स्वामी, भगत सिंह कोश्यारी, नारायण दत्त तिवारी, भुवन चंद्र। तो राइट आंसर हो जाएगा नारायण दत्त तिवारी। अब वर्तमान की बात कर लेते हैं, वर्तमान में भी आ जाते हैं। वर्तमान में सीएम कौन है? इस प्रश्न का जवाब आपसे पूछे तो पुष्कर सिंह धामी आप सभी बेसब्री से इंतजार कर रहे होंगे और पुष्कर सिंह धामी इनका नाम है। एक नाम आता है सीजीआई, चीफ जस्टिस हमारा जो है वो कौन है? तो अभी उत्तराखंड के जो चीफ जस्टिस है वो रितु बहरी, रितु बहरी है। एक आपके नाम सामने नाम आता है राधा रतुड़ी, राधा रतुड़ी। अब ये कौन है आप सभी को पता होना चाहिए, यूके की प्रथम मुख्य सचिव। उत्तराखंड के इतिहास में पहली बार कोई महिला जो है मुख्य सचिव की पोस्ट पे आई है। राज्यपाल की बात कर लेते हैं, या जिसे हम गवर्नर कहते हैं, तो राज्यपाल कौन है? गुरमीत सिंह। तो ये जो लेटेस्ट चीजें हैं ना, इनको थोड़ा सा आपको याद रखना है। अब, अब जैसे कि मुख्य चुनाव आयोग की बात करते हो, अनिल जी हैं। प्रश्न संख्या 39, शंकराचार्य ने बद्रिकाश्रम में स्थापित मूर्ति कहां से निकाली थी? नादरकुंड, गौरीकुंड, गंगा नदी, हेमकुंड। तो शंकराचार्य ने बद्रिकाश्रम में स्थापित जो मूर्ति है उसको नादरकुंड से निकाला था। ऑप्शन एक राइट आंसर हो जाएगा। जानेश्वर या जनेश्वर का मृत्युंजय मंदिर किस राजा ने बनवाया था? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, फैक्ट है। शालिवाहन, शक्तिवाहन, कटारमल, जयसिंह। तो शालिवाहन ने जनेश्वर का मृत्युंजय मंदिर है वो बनवाया था। मृत्युंजय का मतलब था जो मृत्यु को जीत सके। प्रश्न संख्या इकतालीस, कालिदास द्वारा वर्णित कण्वाश्रम किस नदी तट पर है? कण्वाश्रम नाम से पता चल रहा है ये कण्व ऋषि की प्रॉपर्टी था। कण्व ऋषि इनके मतलब आदि जो है यहाँ पे व्यक्ति थे। कण्व ऋषि की ये विरासत हम कह सकते हैं कण्वाश्रम, इन्होंने इस, इस आश्रम का को स्थापित किया था। ये जो है मालिनी नदी के तट पर है। मालिनी नदी क्या है? मालिनी नदी के। और ये जो कण्वाश्रम है ये गढ़वाल जो जनपद है, गढ़वाल, गढ़वाल जनपद, गढ़वाल जनपद में कोट द्वार के पास स्थित है। कोट द्वार के पास।
आप सभी को पता होगा ये जो कण्वाश्रम है हेमकूट व मणिकूट पर्वतों के बीच में, इन दोनों की गोद में स्थित है। ये भी आपको याद रखना है। तो ये दो तीन चीजें जो याद है आपको रखनी है। प्रश्न 42, उत्तराखंड में चिपको आंदोलन की प्रथम सूत्रधार महिला, आप सभी को पता है, एक तो सुंदरलाल बहुगुणा इनके प्रमुख नेता थे चिपको आंदोलन के, लेकिन यहां महिला की बात आई है, है ना, तो गौरा देवी इसकी प्रथम महिला सूत्रधार थी। आप सभी को पता होगा इसमें मुख्य भूमिका सन 1974 में चिपको आंदोलन के समय अंगूर के जो पेड़ थे उनसे लिपटकर अदम्य साहस का प्रतीक इसको माना जाता है। तो ये इसकी जो शुरुआत भी है वो चमोली से हुई मानी जाती है। चमोली का एक गांव था, नाम याद नहीं आ रहा मुझे, वहां से इसकी शुरुआत हुई थी। और चिपको आंदोलन में सुंदरलाल बहुगुणा का बहुत बड़ा योगदान रहा था और महिलाओं में गौरा देवी इनकी प्रमुख नेता थी। अगला प्रश्न, उत्तराखंड में हस्तशिल्प सामग्री मोस्टा, ये क्या है, जो है उत्पाद है जिनसे हम वस्तुएं बनाते हैं, को उत्पादित करने में निम्न में से कौन सा कच्चा माल उपयोग किया जाता है? बांस, रिंगाल, चीड़ वृक्ष की छाल, पांगर वृक्ष की लकड़ी। सही जवाब होगा रिंगाल। अब आप पूछेंगे कि सर ये रिंगाल होता क्या है? तो रिंगाल एक प्रकार का वृक्ष है, वो छोटे बांस का पौधा है। हम कहें छोटे बांस का पौधा, छोटे बांस का पौधा है, ठीक है। और इससे जो है हाथों से, हाथ की कला से अनेक प्रकार की वस्तुएं निर्मित की जाती है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में गढ़वाल पेंटिंग्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Garhwal paintings Mukundilal, H G Walton, Molaram Patiram. तो गढ़वाल पेंटिंग्स के रचयिता जो है, लेखक है मुकुंदीलाल है, और ये बैरिस्टर भी थे, यानी कि वकील भी थे, और इनकी पुस्तक जो है भारत सरकार के प्रकाशन विभाग द्वारा भी प्रकाशित की गई थी। वो कब की गई थी आप सभी को यह भी पता होना चाहिए, 1969 में। इनकी जो पुस्तक है गढ़वाल पेंटिंग्स, इनका प्रकाशन भारत सरकार के प्रकाशन विभाग के द्वारा जो है किया गया था। अगला प्रश्न, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री द्वारा के खिलाफ धामी अभियान की शुरुआत की गई है। धामी जो मुख्यमंत्री है पुष्कर सिंह धामी, तो इनके द्वारा ड्रग्स के खिलाफ एक आंदोलन छेड़ा गया है जिसे धामी अभियान के नाम से जाना जाता है। और इसके तहत ड्रग्स के इस्तेमाल को, उपयोग को ट्रांसफर करना, बेचना, इसको प्रतिबंधित किया गया है। विभिन्न शराब के जो ठेके हैं उनके ऊपर भी नियंत्रण स्थापित किया गया है और शादी ब्याह समारोह में भी ड्रग्स को जो परोसा जाता है उसको भी बंद करने का ऐलान इसमें किया गया है। तो ड्रग्स के की रोकथाम के लिए धामी अभियान की शुरुआत उत्तराखंड में फरवरी 2024 में इसकी जो शुरुआत है वो की गई है, 2024 फरवरी। ठीक है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। भारत के सबसे लंबे समुद्री पुल का नाम बताएं जिसका उद्घाटन 12 जनवरी को मुंबई में पीएम मोदी करेंगे। पंबन पुल, बांद्रा वर्दी वर्ली समुद्र link, Rajiv Gandhi sea link, Atal Setu. Option D right answer हो जाएगा। अटल सेतु इसका नाम है। इस अटल सेतु की शुरुआत 2015 में हुई थी। 2025 सॉरी 24 में इसको कंप्लीट करके जनवरी में, जनवरी 2024 में तो क्या हुआ, उद्घाटन हुआ है, उद्घाटन। फरवरी में इसको पब्लिक के लिए खोल दिया गया है, ओपन। हालांकि इसको समय समय पर टेम्परेरी डिस्क्लोज भी किया गया है। ठीक है, तो option number D right answer हो जाएगा। 2024 में भारत की पहली पनडुब्बी पर्यटन परियोजना कहां शुरू की जाएगी? पनडुब्बी के माध्यम से भी अब पर्यटन स्कीम लागू की गई है। तो ये कहां पर? पुरी में, द्वारका में, चेन्नई में, गोवा में। तो द्वारका में पहली पनडुब्बी पर्यटन परियोजना है वो इसकी शुरुआत की गई है। तो ऑप्शन नंबर यहां पे बी राइट आंसर हो जाएगा। एचआईवी भी फैल सकता है। एचआईवी है, इसका पहले तो पूरा नाम आना चाहिए, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। और ये एक प्रकार से हिंदी में मैं बात करता हूं तो शरीर के अंदर अगर कोई व्यक्ति एचआईवी पॉजिटिव हो जाता है तो यहां पर मैं आपको बता दूं उसके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो बहुत कम हो जाती है और वो किसी भी छोटे मोटे रोग से भी लड़कर उभरने में असक्षम हो जाता है। और ऐसी कंडीशंस एड्स के रोगियों में सबसे ज्यादा होती है और उसके कारण उनकी मृत्यु भी हो सकती है। ठीक है, तो एचआईवी कैसे फैल सकता है? पानी बांटने से, संक्रमित बूंदों में सांस लेना, सुइयां साझा करना और चुंबन करना यानी किस करना, किसिंग। तो ये सुइयों को साझा करने, शेयरिंग नीडल्स, जो इंजेक्शंस होते हैं उनको शेयर आप अगर करते हैं तो सबसे ज्यादा खतरनाक या खतरा रहता है एचआईवी के संक्रमण का फैलने का। तो ऑप्शन नंबर यहां पे सी राइट आंसर हो जाएगा। एक तो अभी एचआईवी पढ़ा, एक नाम है एसआईवी, इसका पूरा नाम क्या, संक्षिप्त रूप क्या है? तो सिंपल सा है, सिमियन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। बहुत ही सिंपल है, जैसे एचआईवी का था वैसे ही एसआईवी का है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या 50 है, बीसीजी का टीका किस रोग में दिया जाता है? तो जो बीसीजी का टीका होता है वो क्षय रोग हम कह सकते हैं या टीबी, टीबी कह सकते हैं, तपेदिक कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बीसीजी का टीका तपेदिक क्षय रोग, टीबी रोग के मरीजों को दिया जाता है। दोस्तों आज हमने बिना किसी फालतू टाइम वेस्ट किए आज की इस पेपर के बहुत ही लाजवाब बेहतरीन क्वेश्चंस का सॉल्यूशन हमने यहां पर आप लोगों के सामने करके दिखाया है और आपको समझ में भी आया होगा, मैं उम्मीद करता हूं। दोस्तों बताना चाहूंगा मैं, आप अगर हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करके पढ़ना चाहते हैं तो बहुत ही बेहतरीन कोर्स स्टार्ट हो चुका है, जल्दी ज्वाइन कर लीजिएगा। कैसे करना है, Study8home ऐप को डाउनलोड करना है या आप इस नंबर पे फोन कॉल या व्हाट्सएप पे मैसेज के माध्यम से भी सहायता प्राप्त कर सकते हैं। तुरंत आप इस बैच को ज्वाइन कर लीजिए और आपका जो रिजल्ट होगा कुछ अलग होगा और बिल्कुल बहुत ही बेहतरीन कंटेंट आपको इस कोर्स के साथ में अवेलेबल होता है, जो कि आपको एकदम सिंपल शब्दों में टॉपिक वाइज वीडियो सॉल्यूशन और पीडीएफ नोट्स के माध्यम से हर एक चीज को जो आपके एग्जाम में आ सकती है बेहतरीन तरीके से आपको यहाँ पे जो है करवाया गया है। तो इस कोर्स को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना, एक अच्छा सा पॉजिटिव कमेंट करना मत भूलिएगा। Thank you so much. Vande Mataram.